आप देखने आवाज इंडिया न्यूस का खास प्रोग्राम साथ गारंटी दी काले एक सवाल आया था आपी लोगों में से कि ये गारंटी शब्द आपने क्यों रखा हमने इसलिए रखा है कि भार्ती जन्ता पार्टी और विशेश का श्री नरेंद्र मोदी ने वाइदा शब्द का आवमुल्यन कर दिया और उसके साथ साथ उसका अर्थ खतम हो गया तो कॉंगेस पार्टी सुरू में ही ये जो गारंटी शब्द का इस्तिवाल कर रही है और हर राज में हमने किया लिए का और ऐसा नहीं है कि ये जो गारंटी है ये ही करेंगे ये एक डाइरेक्शन है हमारा कि कॉंगेस पार्टी की सरकार किस दिशाने जाएगी और हमारी सरकार करती है तो हम सबसे पहले इन विद्वों को पूरा करने का काम करेंगे और ये हमने करनाटक में किया ये हमने 36 गण में किया और करके बदाए इसी लिए कि जब हम गारंटी देते हैं उसके पहले सारे फाइनेंशनल इंप्लिकेशन के बारे में विचार कर लेंगे क्योंकि जो राजनीत की विश्व सुनीता है कि श्रीनरेल रमोदी के राज में वह लगातार गिरती जा रही है अब हमारा डिरेक्शन क्या है और यह चुनाव क्यों महत्वकून है यह चुनाव सिर्फ राजिस्तान के लिए नहीं पूरे देश के लिए महत्वकून है और यह चुनाव खाली सरकार बनाने और विगाड़ने की सब्सक्राइब का चुनाव नहीं है क्योंकि राजिस्तान की सरकार कांगरे सरकार ने अशो गहलोत के नेत्रित में एक new model of governance देने का काम किया है जिसमें सामाजी स्वरच्छा, शिच्छा, स्वास्थ, रोजगार और भविष्य का निर्माण। देने का ने रिए पित करना हूँ, the new model of देने का ने रिए जिसमें सामाजी स्वरच्छा, शिच्छा, स्वास्थ, रोजगार और भविष्य के लिए रोड में। इसी लिए, दुनिया तो है, लेकिन हिंदुस्तान के अन्य जगए भी, राजसरकारें ये सोच रही है कि ये क्या है। तो अगर हम राजस्तान में इस model को लेकर चुनाओं जीते हैं, तो यकीन मानिये, देश के अंदर भी ये model स्विकार किया जाएगा। और अगर राजस भी इसको शुकात करेंगे। लेकिन भारती जन्दा पार्टी कोई इससे चीज़ों से कोई मतला भी। मोनी जी कह रहा है हमारे शहरे पर दो, कमल पर दो, वो दिजने समय से दे रहे। और बीजेटी का जो model है, वो है लूट और जूट का सरकार model। कोई विजन नहीं आया उनका। भाई, आप प्रदान मंत्री हैं, आप कहर रहे हैं कि मैं कारण्टी देता हूँ। तो अब तक कोई दूसरा प्रदान मंत्री था क्या। इस देश के अंदर जितनी बदहाली है, परशानी है, उसका कारण मोदी सरकार की जन विरोधी और पूंजी पती परस जो नीतियां हैं, उसकी वज़े से आज करता है। यनि सरकार जनित तक्रीफ आज इस देश की तरफा को बोला है। और इसमें हर वर्व बदहाल है। महेंगाई की चर्चा क्यों नहीं होगी। क्यों महेंगाई हमारे समय में भी महेंगाई होती। यनि उसमें हम अगर केद्र की सरकार में रहे तो अगर किसी चीज के नाम बढ़ते थे तो कई बार मौसमी महेंगाई भी होती। और वो मैने दो मैने में खतम होती। लेकिन अगर अगर यह लगता था कि यह प्राइजित महेंगाई है। तो सरकार दखल देती। और जो आवशक वस्तु अधनियम कानून है। उसके दार कारलाई करके जैपी डालती। लेकिन झालती।